वीडियो शुरू करने से पहले हम लोग credit card bill payment application के बारे में बात करेंगे, जिसका नाम है Cred. Credit card bill payment करने के लिए क्रेड एप्लीकेशन सबसे बेहतर ऐप है। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि जब आप लोग पहला अपना क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट क्रेड एप्लीकेशन से करते हो तो आपको फाइव परसेंट तक का कैशबैक मिलता है, जो कि डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। यानी कि अगर दस हज़ार का आपने क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट किया तो फाइव हंड्रेड डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में एज ए कैशबैक क्रेडिट हो जाता है। और जितने भी पेमेंट होते हैं वो इंस्टेंटली सेटलमेंट हो जाते हैं, जो कि अदर एप्लीकेशन से आपको कम से कम फोर्टी एट आवर्स लगते हैं। उसके साथ साथ में जितना भी आप लोग पेमेंट करते हो उसके लिए एक्सक्लूसिव आपको रिवॉर्ड मिलता है, जिसको आप लोग रिडीम कर सकते हो कैश के माध्यम से, वो भी आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। तो क्रेडिट कार्ड का बिल अगर पेमेंट करना है तो आप लोग क्रेडिट से ही करें, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? IGNOU ने जुलाई 2020 Session के लिए री रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिया है। इस वीडियो में मैं आप लोग को डिटेल में बताऊंगा कि री रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है, step by step complete detail में आप लोग को एक एक इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। साथ ही साथ जो री रजिस्ट्रेशन के पोर्टल में New Changes किए गए हैं उसके बारे में भी हम लोग इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। बस आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और री रजिस्ट्रेशन करने के दौरान या सब्जेक्ट चूज करने के दौरान किसी भी तरह का डाउट अगर आप लोग फेस करते हो तो आप लोग मुझे कभी भी कॉल करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए कि कैसे कॉल करना है, ऊपर कार्ड में दिया वीडियो का लिंक चेक करें, उससे आपको समझ में आ जाएगा। सो री रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आप लोग को IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद रजिस्टर ऑनलाइन के बाद एक ऑप्शन मिलेगा री रजिस्ट्रेशन का, उसके ऊपर आप लोग क्लिक करोगे तो री रजिस्ट्रेशन का ऑफिशियल पोर्टल पे पहुंच जाओगे, जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। री रजिस्ट्रेशन करने के लिए IGNOU ने ये कंप्लीटली न्यू पोर्टल बनाया है। पहले जो पोर्टल था वो कंप्लीटली अलग पोर्टल था। लास्ट डेट 30 जून तक रखा गया है, इसलिए आप लोग सभी इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पहले पढ़ना, ध्यान से समझ लेना, उसके बाद से ही री रजिस्ट्रेशन करवाना, कोई जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी बातों का आप लोग को ध्यान रखना है री रजिस्ट्रेशन करने के टाइम। पहला जो पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आप लोग समझ लो कि जितने भी स्टूडेंट्स इस बार री रजिस्ट्रेशन करवाएंगे उनको न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना ही होगा, इरेस्पेक्टिव ऑफ कि आपने पहले री रजिस्ट्रेशन करवाया है या नहीं करवाया। जैसे कि कोई स्टूडेंट्स अगर इस बार थर्ड ईयर के लिए री रजिस्ट्रेशन करवा रहा है तो उसने तो ऑलरेडी सेकेंड ईयर के लिए Previous Year रजिस्ट्रेशन किया होगा, तो उनको भी न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना होगा। मोरल ऑफ the story कि जितने भी स्टूडेंट्स जुलाई 2020 Session में री रजिस्ट्रेशन करवाएंगे उनको न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना होगा, सभी डिटेल फिलअप करना होगा, उसके बाद से ही आगे वो प्रोसीड कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा नंबर जो पॉइंट है वो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वहां पे नॉर्मली आप लोग को लगेगा कि चूज your course carefully, लेकिन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट एक बात छुपा हुआ है, क्यों ये लिखा गया है उसको मैं बता दे रहा हूं। देखो, बहुत बार क्या होता है या हर बार होता है, बहुत सारे स्टूडेंट के साथ हो चुका है कि वो कुछ ऐसे पेपर सिलेक्ट कर लेते हैं जो उनके लिए बहुत डिफिकल्ट होता है और हर बार तीन साल चार साल से एक ही पेपर वो दे रहे हैं लेकिन वो पेपर क्लियर नहीं हो रहा है। इसलिए बोला गया है कि आप जो सब्जेक्ट सिलेक्ट कर रहे हो वो ध्यान से सिलेक्ट करो, और खासकर बैचलर ऑफ आर्ट्स के स्टूडेंट्स जो जल्दबाजी में मैथमेटिक्स का पेपर सेलेक्ट कर देते हैं तो वो तो बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि मैथमेटिक्स बहुत टफ है IGNOU का, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि बहुत सारे स्टूडेंट क्या होता है कि जब सब्जेक्ट सेलेक्ट करते हैं ना तो वो ये नहीं देखते हैं कि वो दोनों पेपर क्या एक ही ग्रुप में है या नहीं है, ठीक है। होता यह है कि आप दो ऐसा पेपर सेलेक्ट कर लेते हो जो हर Session में एक ही दिन एक ही टाइम पे पड़ जाता है, जिससे आपको एक पेपर अभी देना होता है और एक पेपर सिक्स मंथ बाद, जिससे आपका सिक्स मंथ या वन ईयर लॉस हो जाता है। तो जब भी, भी आप लोग सब्जेक्ट सेलेक्ट करो तो पहले Previous Year का DateSheet देख लो कि DateSheet में वो दोनों पेपर क्या एक ही दिन एक ही टाइम पे पड़ रहा है या नहीं। जो DateSheet है वो ऑलरेडी दिसंबर 2018 Session का, जून 2019 Session का और दिसंबर 2019 Session का वेबसाइट पे अवेलेबल करवा दिया गया है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से आप लोग आके DateSheet को चेक कर लो और यहाँ पे देख लो कि कौन-कौन सा ऐसा पेपर है जो एक ही दिन एक ही टाइम पे पड़ रहा है, उसको आपको नहीं लेना है, नहीं तो फिर आपका भी सिक्स मंथ लॉस हो जाएगा। जैसे कि मान लो कोई एक स्टूडेंट्स का अप्लाइड ओरिएंटेड कोर्स का A N C zero one paper है और B P Y zero zero seven paper है, ठीक है, तो दोनों एक ही दिन एक ही टाइम पे पड़ गया तो आप लोग के लिए दिक्कत होगा, एक पेपर अभी देना होगा, एक पेपर सिक्स मंथ के बाद देना होगा। उसी तरीके से यहाँ पे देखो ए सी सी जीरो वन का पेपर है और B P Y zero zero one का पेपर है, दोनों एक ही दिन एक ही टाइम पे पड़ रहा है, तो ये सब सारा चीज आप लोग को देख लेना होगा। उसके साथ साथ में और भी बहुत सारे दो इलेक्टिव पेपर होते हैं, वो भी एक ही दिन एक ही टाइम पे हर बार पढ़ते हैं, तो वैसा सब्जेक्ट आप लोग को नहीं लेना है, तो DateSheet पहले चेक कर लेना जितने भी बैचलर डिग्री के स्टूडेंट्स है वो, ठीक है। जो तीसरा नंबर कॉलम है उसमें ये बोला गया है कि स्टूडेंट्स अगर चाहें तो स्टडी मटेरियल का सॉफ्ट कॉपी भी ले सकते हैं, उनको हार्ड कॉपी में बुक्स नहीं मिलेगा, और अगर वो सॉफ्ट कॉपी ऑप्ट करते हैं तो उनको पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। लेकिन सभी स्टूडेंट्स को मैं हमेशा ये रिकमेंड करता हूं कि आप लोग हार्ड कॉपी ही लो, सॉफ्ट कॉपी को ऑप्ट नहीं करो, क्योंकि अगर आपका मान लो कोर्स फी तीन हजार रुपया है तो पंद्रह परसेंट डिस्काउंट यानी कि सिर्फ साढ़े चार सौ रुपये का डिस्काउंट मिलता है, जो कि बहुत ज्यादा नहीं है। और सॉफ्ट कॉपी में पढ़ाई करना बहुत मुश्किल होता है, कंप्यूटर में या मोबाइल में या लैपटॉप में पीडीएफ में पढ़ना उतना अच्छा नहीं होता है जिस तरीके से आप लोग हार्ड कॉपी में पढ़ पाते हो। और मोर ओवर अगर ये जो सॉफ्ट कॉपी आपको मिल रहा है वो तो आप अगर हार्ड कॉपी भी चूज करते हो तब भी ये सॉफ्ट कॉपी ऑलरेडी अवेलेबल रहता है, IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पे ई ज्ञान कोर्स पे भी अवेलेबल है और आपका IGNOU का ई कंटेंट एप्लीकेशन है वो भी वहां पे भी अवेलेबल है। तो आप चाहे हार्ड कॉपी लो चाहे सॉफ्ट कॉपी लो, आपको तो ऑलरेडी ई स्टडी मटेरियल मिल ही रहा है, ठीक है। तो ये करने का कुछ ज्यादा फायदा है नहीं, लेकिन फिर भी ये मेरा एडवाइस है। जिस तरीके से यूजीसी ने अपने गाइडलाइंस पूरा दे दिया, उसके बाद से एक ऑप्शन लिख दिया ना कि this guidelines are advisory in nature, उसी तरीके से मैं भी जो बात बोल रहा हूँ वो एडवाइजरी इन नेचर है। बाकी आप लोग बेहतर जानते हो, बेहतर अपने लिए अच्छा समझते हो। अगर आपको लगे पंद्रह परसेंट डिस्काउंट लेना है, सॉफ्ट कॉपी लेना है तो ले लेना, लेकिन हार्ड कॉपी लोगे तो बेहतर होगा, ठीक है। उसके बाद से जो भी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उसमें कोई बहुत खास बात नहीं है, आप लोग इजीली खुद से भी समझ पाओगे। जो इंपॉर्टेंट चीज है वो नाइन नंबर कॉलम है, उसको थोड़ा सा समझ लेना। जो इस बार री रजिस्ट्रेशन स्टार्ट किया गया था, क्योंकि न्यू पोर्टल है तो सभी जो डेटा है उसको अपडेट करना होता है। तो पहले जब स्टार्ट किया गया था तो सभी कोर्स और सभी प्रोग्राम का स्टार्ट नहीं किया गया था। यहाँ पे आप लोग देख लो, जब स्टार्ट किया गया था उस वक्त का ये स्क्रीनशॉट है, उसमें ये बोला गया था कि पच्चीस अप्रैल के बाद से ये सभी प्रोग्राम यानी कि B A B com B S C का ओल्ड पैटर्न जितने भी स्टूडेंट्स हैं, यानी कि जिन्होंने जनवरी दो Session या उससे पहले एडमिशन लिया था और BCA students integrated BCMCA और master of travel and tourism management, master of social work और एमबीए प्रोग्राम का 25 अप्रैल तक स्टार्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन आज तीन मई हो गया, अभी भी सभी कोर्स और सभी प्रोग्राम का स्टार्ट नहीं किया गया है। अभी कौन कौन सा प्रोग्राम बचा हुआ है? अभी उसमें है बीएससी स्टूडेंट्स का, बीए बीकॉम का स्टार्ट हो गया है जो जनवरी 2019 Session से पहले एडमिशन लिए थे, लेकिन बीएससी का अभी भी स्टार्ट नहीं किया गया है। वो बोला गया कि सात मई के बाद से स्टार्ट कर दिया जाएगा। साथ साथ इंटीग्रेटेड बीसीएमसीए के स्टूडेंट्स के लिए और मास्टर ऑफ सोशल वर्क और एमबीए प्रोग्राम का सात मई और उसके बाद से स्टार्ट किया जाएगा। हालांकि सात मई को स्टार्ट नहीं होगा, मुझे जहां तक पता है आठ मई या नौ मई तक स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो ये सभी प्रोग्राम को थोड़ा सा और वेट करना पड़ेगा, बाकी जितने भी प्रोग्राम है उनका अभी स्टार्ट कर दिया गया है। सो, उसके बाद से यहाँ पे डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद प्रोसीड फॉर रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करोगे तो आप लोग इस पेज पे पहुंच जाओगे। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको करना है न्यू रजिस्ट्रेशन। यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर और पासवर्ड मत पुट कर देना, उससे not found बताएगा। पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद से ही आगे प्रोसीड करना है, ठीक है। न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर जाओगे, यहाँ पे एक फॉर्म आ जाएगा, वहाँ पे आपको अपना प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करना है, जो भी आपका प्रोग्राम कोड है, और उसके बाद से नेम और इनरोलमेंट नंबर, जो आपका आईडी कार्ड पे जो नेम है वही यहाँ पे पुट करना है, इनरोलमेंट नंबर और कैप्चा पुट करोगे, सबमिट करोगे तो आगे के पेज में चले जाओगे। यहाँ पे एक और बात बोला गया है कि जो आप मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस अभी आगे के पेज में यूज करोगे वो ऐसा ही यूज करना जहाँ जिसको आप एक्सेस कर पाओ, क्योंकि कभी भी आप लोग जो पासवर्ड अभी बनाओगे, पासवर्ड जो सेट करोगे, वो पासवर्ड अगर भूल गए तो इसी मोबाइल और इसी ईमेल एड्रेस पे वो ओटीपी जाएगा, ठीक है। तो मेक श्योर आप लोग वही मोबाइल नंबर डालना या ईमेल एड्रेस डालना जो आप लोग एक्सेस कर पाते हो। तो यहाँ इसको मैं जल्दी जल्दी फिलअप कर दे रहा हूँ, उसके बाद आगे के पेज में जाते हैं हम लोग। तो यहाँ पे मैंने सारा डिटेल फिलअप कर दिया है। फिलअप करने के बाद से सबमिट के ऊपर क्लिक करोगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे आपको ओटीपी मांगा जाएगा, जो भी आपने मोबाइल नंबर रजिस्टर किया होगा तो यहाँ पे ओटीपी जाएगा। तो दोनों जगह ओटीपी जाएगा, ईमेल एड्रेस पे भी जाएगा और आपके मोबाइल नंबर पे जाएगा। तो यहाँ पे आपने ओटीपी पुट करोगे, उसके बाद से सबमिट करना होगा। उसके बाद से आपको पासवर्ड क्रिएट करना होगा। पासवर्ड स्ट्रॉन्ग क्रिएट करना, जैसे उसमें कैपिटल लेटर भी हो, स्मॉल लेटर भी हो, नंबर भी हो और कोई स्पेशल कैरेक्टर भी हो, ठीक है। और वो पासवर्ड को कहीं पे नोट डाउन कर लेना ताकि आप लोग भूलो नहीं। तो जल्दी जल्दी हम लोग पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया वो दोनों में सेम रहेगा, ठीक है। उसके बाद से सबमिट के ऊपर क्लिक करोगे, उसके बाद से आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा और यहाँ पे एक पॉपअप आएगा, great you can log in now. Log in करने के दौरान यूजर नेम जो होगा वो आपका एनरोलमेंट नंबर और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है वो होगा। और उसके बाद से आप लोग कैप्चा पुट करके लॉग इन कर सकते हो। तो जल्दी जल्दी हम लोग ये डिटेल फिलअप कर देते हैं। यहाँ पे हमने सारा डिटेल फिलअप कर दिया। उसके बाद से आप लोग लॉगिन करोगे। लॉगिन करने के बाद से कुछ इस तरीका का पोर्टल आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रोफाइल दिया हुआ है जिसमें आपका सारा डिटेल लिखा रहेगा। बैचलर ऑफ कॉमर्स यहाँ पे लिखा हुआ है। रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन रहेंगे, तो ये सब चीज को करने की जरूरत नहीं है। फैक्ट जनरल इंस्ट्रक्शन अगर आप लोग चाहो तो पढ़ सकते हो। अगर आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे री रजिस्ट्रेशन हिस्ट्री के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको शो करेगा, ठीक है। तो अभी हमने नहीं किया इसलिए यहाँ पे नहीं शो कर रहा है। तो डायरेक्ट हम लोग री रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। री रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे बैचलर ऑफ कॉमर्स, यहाँ पे जो भी आपका होगा B A B com B S C या जो भी होगा यहाँ पे आप लोग को शो करेगा। और यहाँ पे क्लिक here के ऊपर क्लिक करोगे सो, जैसे आप लोग क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपका पूरा डिटेल आ जाता है, आपका प्रोग्राम कोड, आपका नेम, आपका एनरोलमेंट नंबर, आपका स्टडी सेंटर कोड और नीचे में जो भी सब्जेक्ट आपने सेकंड ईयर और फर्स्ट ईयर में लिए हैं उसका भी लिस्ट यहाँ पे आ जाता है। प्लस वहाँ पे कैटेगरी में ये भी शो कर दिया जाता है कि वो पेपर जो आपने लिया है फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में कौन सा कंपलसरी है, कौन सा इलेक्टिव है, कितने क्रेडिट का पेपर है, कौन सा ईयर का है। तो बहुत अच्छे से पोर्टल बनाया गया है, आपको कोई भी डिफिकल्टीज नहीं होगी। उसी तरीके से अगर कोई स्टूडेंट्स सेकंड ईयर के लिए री रजिस्ट्रेशन कर रहा है तो उनका फर्स्ट ईयर में जो भी पेपर था उसका भी लिस्ट यहाँ पे दिया रहेगा। मास्टर डिग्री का भी इसी तरीके से होगा, ठीक है। उसके बाद से आप click here to select your course, इसके ऊपर आप लोग क्लिक करोगे तो इस पेज पे आप लोग पहुंच जाओगे। यहाँ पे आपको जो जो पेपर कंपलसरी है वो ऑलरेडी यहाँ पे शो किया रहेगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर मान लो आप सेकेंड ईयर में री रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो वहां पे भी कौन कौन सा कंपलसरी कोर्स है वो भी यहाँ पे ऑलरेडी दिया रहेगा। तो ये बहुत अच्छा पोर्टल बनाया गया है जिसमें आपको कोई भी डिफिकल्टीज नहीं होगी, ठीक है। जस्ट आपको सब्जेक्ट सिलेक्ट करना है, वो थोड़ा सा ध्यान से देखना है, जो कंपलसरी है वो ऑलरेडी यहाँ पे किया रहेगा। उसके बाद से यहाँ पे स्टडी मटेरियल का टाइप यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अगर आप पंद्रह परसेंट डिस्काउंट करना चाहते हो तो वो भी सिलेक्ट कर सकते हो, अगर नहीं करना चाहते हो तो आप सेकंड नंबर ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे। नहीं चाहिए मुझे तो सेकंड नंबर ऑप्शन पे मैंने क्लिक कर दिया। और उसके बाद से यहाँ पे कंपलसरी कोर्सेज तो ऑलरेडी दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे क्रेडिट देख लेना कि कितने क्रेडिट का है। तो देखो चार क्रेडिट, चार क्रेडिट, चार क्रेडिट, चार क्रेडिट, यानी कि सोलह क्रेडिट का ऑलरेडी कंपलसरी पेपर हो गया है। और आपको पता है कि बैचलर डिग्री में एक ईयर में थर्टी टू क्रेडिट लिया जाता है, तो सोलह क्रेडिट ऑलरेडी कंपलसरी है, तो और हमें सोलह क्रेडिट लेने होते हैं, ठीक है। तो अप्लाइड ओरिएंटेड कोर्स में से एक पेपर लेना होगा और एक ये इस ग्रुप में से लेना होगा, ठीक है। तो अप्लाइड ओरिएंटेड कोर्स के जितने भी पेपर होते हैं उसको थोड़ा सा ध्यान से आप लोग को सिलेक्ट करना होता है। उसका वजह यह है कि अप्लाइड ओरिएंटेड कोर्स में कुछ कुछ पेपर ऐसे होते हैं जिसमें आपको प्रोजेक्ट सबमिट करना होता है, जो कि एक बहुत बड़ा सिरदर्द है, ठीक है। तो आप लोग वो सब भी पेपर मत लेना। जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप अप्लाइड ओरिएंटेड कोर्स का पेपर लेना चाहते हो तो मेरे हिसाब से मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ए सी सी वन आप ले सकते हो, आठ क्रेडिट का है, एन सी वन ले सकते हो, बहुत अच्छा पेपर है। उसके साथ साथ में ए ओ एम और ए एम के ले सकते हो। ये चारों पेपर मैं इसलिए रिकमेंड करता हूँ क्योंकि इसमें कोई झमेला नहीं है, इसमें कोई प्रोजेक्ट सबमिट नहीं करना होगा, ये टफ भी नहीं है, ठीक है। ए एम के जितने भी कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं वो ए ओ एम और ए एम के तो आंख बंद करके ले सकते हैं, उसमें वो बहुत ईजी पेपर होता है, हर साल एक ही क्वेश्चन रिपीटेड होता है। और प्लस इसमें अच्छी बात यह है कि इसमें कोई भी प्रोजेक्ट कुछ भी सबमिट नहीं करना पड़ता है, नॉर्मल थ्योरी पेपर और, और असाइनमेंट आपको सबमिट करना पड़ता है। इवन ए एन सी और ए सी सी वन का तो असाइनमेंट में भी प्रैक्टिकल रहता है, लेकिन ए एम और एम के में वो भी नहीं रहता है, ठीक है। तो इसमें ए सी सी वन और एन सी वन में असाइनमेंट में आपका कुछ पार्ट प्रैक्टिकल कराता है और कुछ पार्ट आपका नॉर्मली असाइनमेंट सबमिट करना पड़ता है, लेकिन उसमें भी जो प्रैक्टिकल होता है वो थ्योरेटिकली आपको लिखना पड़ता है, ठीक है। वो आप लोग देखोगे असाइनमेंट तो समझ में आ जाएगा, लेकिन ये ईजी पेपर है, ठीक है। तो ये आप ले सकते हो। उसके अलावा जो जो पेपर है ट्रांसलेशन हो गया या सी टी थ्री या फोर, ये सब चीज मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। अगर आप चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। तो ये अगर आप सोलह क्रेडिट का लेना चाहते हो अप्लाइड ओरिएंटेड कोर्स का, तो आप ए सी सी वन और एन सी वन ले सकते हो, या A C C one A M one और एम के वन ले सकते हो, या N C one A M one और एम के ले सकते हो, और अगर आठ क्रेडिट का लेना हो तो ए एम और एम के ले सकते हो, या फिर ए सी सी और एन सी में से कोई एक ले सकते हो, ठीक है। तो आप लोग को समझ में आ गया, क्लियर हो गया अप्लाइड ओरिएंटेड कोर्स का। हालांकि इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ था, आप लोग चाहें तो वो देख सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक A M zero one select कर लेता हूँ और एक एम के जीरो वन सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ये दोनों पेपर आठ क्रेडिट का मैंने सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद से जो सेकंड ऑप्शन है वहां पे आपको लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट में से सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पे आप लोग ध्यान रखना कि जितने भी बैचलर डिग्री के स्टूडेंट्स हैं तो वो ये गलती करते हैं, बैचलर ऑफ आर्ट्स के स्टूडेंट्स या बैचलर ऑफ कॉमर्स के स्टूडेंट्स, कि वो मैथमेटिक्स के कोर्स सब्जेक्ट सिलेक्ट कर लेते हैं, जो कि बहुत टफ होता है। तो मैं सबको बोलूंगा कि मैथमेटिक्स का पेपर भूल कर भी मत लेना, खासकर M T two, M T eight, M T six और एम टी इलेवन, ये चार पेपर तो बिल्कुल मत लेना क्योंकि ये टफेस्ट पेपर है। एम टी सिक्स तो IGNOU में सबसे टफेस्ट पेपर माना जाता है। कितने सारे स्टूडेंट्स का चार चार साल पांच पांच साल बर्बाद हो गया एम टी सिक्स में, ठीक है। तो भूल कर भी आप मैथमेटिक्स का पेपर मत लेना, कोई आर्ट्स का पेपर ले लो, ठीक है, ENGLISH का पेपर ले लो, सोशियोलॉजी का पेपर ले लो, लेकिन Maths का मत लेना। अगर लेना ही होगा Maths का तो एम टी वन ले सकते हो, कैलकुलस का पेपर है इजी, लेकिन बाकी और पेपर मत लेना, बहुत पछताओगे, ठीक है। तो उसके बाद से मैं यहाँ पे सोशियोलॉजी का एक पेपर सिलेक्ट कर दे रहा हूँ, ई एस ओ सिक्सटीन, ठीक है। उसके बाद से आप लोग पूरा देख लेना, देख लेने के बाद सबमिट करोगे, सबमिट करोगे तो आपने जो भी सब्जेक्ट लिया होगा यहाँ पे उसका लिस्ट आ जाएगा। इसको ध्यान से देख लेना कौन कौन सा पेपर आपने लिया है, ठीक है। टोटल यहाँ पे क्रेडिट भी बता दिया थर्टी टू क्रेडिट। उसके बाद से अगर आपको लगेगा कि यहाँ पे आपको चेंज करना है तो अपडेट कोर्स सिलेक्शन के ऊपर क्लिक करोगे और फिर से आपको सब्जेक्ट चूज करने का ऑप्शन दिया जाएगा, ठीक है। एक, एक बार इस सॉरी इस बार ये भी एक फायदा है कि जब तक आपका पेमेंट नहीं हो रहा है, पेमेंट सक्सेसफुल नहीं हो रहा है, तब तक आपको सब्जेक्ट एडिट करने का ऑप्शन दिया जा रहा है, जो कि बहुत अच्छे है। प्रीवियस जो पोर्टल बनाया गया उसमें दिक्कत ये था कि आपने बस एक बार आई हेयर बाय डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक कर दिया, उसके बाद से पेमेंट पोर्टल में जाके फेल भी हो गया तो आप सब्जेक्ट चेंज नहीं कर पाते थे, ठीक है ना। तो इस बार ये चीज अच्छा किया गया है, ठीक है। तो आप जब तक आपका पेमेंट सक्सेसफुल ना हो तब तक आप लोग चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो ध्यान से कर लेना, कोई दिक्कत हो तो मुझे पूछ लेना। और एक और बात लास्टली, जितने भी बीएससी के स्टूडेंट्स हैं जिनका प्रैक्टिकल का पेपर है तो उतना याद रख लेना कि प्रैक्टिकल में आपका 25% प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट लेने होते हैं, ठीक है। प्रैक्टिकल में अगर कोई भी दिक्कत होगा तो मैं इसे कंसल्ट कर लेना, लेकिन गलती मत करना, क्योंकि अगर प्रैक्टिकल के अगर आप 25% नहीं लेते हो तो आपका डिग्री कंप्लीट नहीं होता है, आपका मार्कशीट इशू नहीं होता है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना, अगर आपका प्रैक्टिकल का सब्जेक्ट है, यानी कि अगर आपने केमिस्ट्री और फिजिक्स का पेपर लिया है तो जितने भी क्रेडिट का पेपर लिया होगा उसका 25% क्रेडिट आपको प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट लेने ही होंगे, ये कंपलसरी है, अदरवाइज आपका डिग्री इशू नहीं होगा। तो बीएससी के स्टूडेंट्स ये गलती मत करना, कोई इशू हो तो मुझसे पूछ लेना, ठीक है। उसके बाद से ये सारा चीज हो गया। पे फी के ऊपर क्लिक करोगे, पे फी के ऊपर क्लिक करने के बाद से पेमेंट पोर्टल पे पहुंच जाओगे। यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, credit card, debit card, UPI और नेट बैंकिंग का भी ऑप्शन है, तो जो भी आपको लगे उससे कर देना, ठीक है। यहाँ पे करने के बाद प्रोसीड करोगे तो आपका ये जो री रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। सक्सेसफुल होने के बाद से आपको पता भी चल जाएगा वहाँ पे कैसे होगा, वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। पेमेंट करने के बाद से आप लोग को कैसे पता चलेगा कि री रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हुआ है या नहीं हुआ है, तो उसके लिए आप लोग को फिर से लॉगिन करना होगा और फिर री रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा री रजिस्ट्रेशन हिस्ट्री, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे पेमेंट नहीं किया तो यहाँ पे नॉट पेड शो कर रहा है, अगर आप पेमेंट कर दोगे तो यहाँ पे पेड शो करेगा और आप लोग उसका प्रिंट आउट भी ले सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग अपना अपना री रजिस्ट्रेशन कर लेना और अपना स्टेटस भी पता कर लेना। पहले ये स्टेटस पता करने में थोड़ा सा दिक्कत होता था, स्टेटस पता नहीं चल पाता था, दो महीना बाद जब अपडेट होता था तब पता चलता था, लेकिन अभी ये चीज़ हो गया है तो बहुत अच्छी बात है, आप लोग भी इस तरीके से चेक कर लेना। हालांकि ये वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, नहीं तो मैं फिर आप लोग को मास्टर डिग्री के लिए भी बता देता कि कैसे री रजिस्ट्रेशन करना है, लेकिन खैर मास्टर डिग्री में कोई दिक्कत नहीं है। मास्टर डिग्री के स्टूडेंट्स वैसे भी बहुत समझदार होते हैं और मास्टर डिग्री में क्योंकि अदर इलेक्टिव नहीं रहता है, सिर्फ आपको अपने ही जो भी प्रोग्राम कर रहे हो, चाहे ENGLISH कर रहे हो, चाहे सोशियोलॉजी कर रहे हो, चाहे एमपीएस कर रहे हो, तो आपका ही अपना ही प्रोग्राम में से सिलेक्ट करना है, तो उनको भी कोई दिक्कत नहीं होता है। दिक्कत होता है बैचलर डिग्री के स्टूडेंट्स में, क्योंकि उनको प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट पुट कर, चूज करने होते हैं, अलग अलग इलेक्टिव कोर्स चूज करने होते हैं, इसलिए मैंने उनका बताया। मास्टर डिग्री के स्टूडेंट्स को भी अगर कोई दिक्कत होगा तो मुझसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करके पूछ लेना। हालांकि मास्टर डिग्री के लिए कैसे सब्जेक्ट चूज करना है उसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, तो वो भी आप लोग देख सकते हो, कोई दिक्कत हो तो कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यही सब था इस वीडियो में। मैं आप लोग को री रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसके बारे में डिटेल में वीडियो बनाने वाला था, जिससे आपको पता चल जाए कि कैसे कैसे आप लोग को री रजिस्ट्रेशन करना है, कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना है और सब्जेक्ट कैसे चूज करना है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें जो जो री रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं, ताकि उनको भी सारा डिटेल री रजिस्ट्रेशन के बारे में पता चल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहें तो ah helpline चैनल का मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आपको स्पेशल फीचर्स भी देखने को मिलेंगे। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.